नमस्कार दोस्तों, tpa insights में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे MedSave health insurance TPA के बारे में। MedSave health insurance TPA का रिम्बर्समेंट का claim form part B कैसे भरा जाएगा, आज की वीडियो में आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने medsave tpa का रिम्बर्समेंट का claim form part A कैसे भरा जाएगा, इसको लेके ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है। उस वीडियो को भी आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि उस पर क्लिक करके आप आसानी से उस वीडियो को देख सको। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस भी करेंगे और मैं आप लोगों को फॉर्म भी भरना सिखाऊंगा कि claim form बी कैसे भरा जाता है, सपोर्टिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहे। चैनल पर आप लोग नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर medsave tpa का रिम्बर्समेंट का claim form part B खुला हुआ है। एक इंटीमेशन के बारे में मैंने claim form ए के बारे में बताया था आप लोगों को कि क्लेम इंटीमेशन इंश्योरेंस कंपनी को देना होता है अगर आप किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में करा रहे हो अपना इलाज, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। इंटीमेशन कंपलसरी होता है जब आप किसी नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में आप अपना इलाज कराते हो। तो आगे ये फॉर्म मैं बताता हूँ कैसे भरना है। To be filled in block letters, ये कैपिटल लेटर में भरा जाएगा और इसमें लिखा to be filled in by the hospital. ये फॉर्म हॉस्पिटल की तरफ से भरा जाएगा, यानी कि आप इस फॉर्म को लेके जाइए हॉस्पिटल के अंदर, जिस हॉस्पिटल में आपने अपना ट्रीटमेंट कराया वहाँ पे जाके tpa की टीम से मिलिए, उनसे आप हेल्प लीजिए और जो भी डॉक्यूमेंट्स इसमें हॉस्पिटल से रिलेटेड मांग रखे हैं वो उनसे कलेक्ट कीजिए, डिटेल जो मांग रखी है वो इसमें फिल कराइए। उसके बाद आप अपने डॉक्यूमेंट्स को इंश्योरेंस कंपनी के पास भेजिए। तो मैं फॉर्म बताता हूँ आप लोगों को आगे कैसे भरना है। इसमें देखिए लिखा हुआ है डिटेल्स ऑफ हॉस्पिटल, यानी कि हॉस्पिटल की डिटेल इसके अंदर फिल करनी है। Name of the hospital, hospital का नाम यहाँ लिखना है। हॉस्पिटल आईडी, अगर हॉस्पिटल नेटवर्क हॉस्पिटल है तो एक आईडी बनी हुई होगी वो यहाँ पे मेंशन करनी है, अदरवाइज इसको छोड़ देना है। हॉस्पिटल की टाइप क्या है, नेटवर्क हॉस्पिटल है, नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल है। नेटवर्क हॉस्पिटल वो होता है जो मेडसेव के साथ जुड़ा हुआ हॉस्पिटल होता है, यानी कि आपस में दोनों का एग्रीमेंट हुआ होता है, उसको नेटवर्क हॉस्पिटल बोलते हैं। और नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल वो होता है जिस हॉस्पिटल का टाई अप मेडसेव से नहीं है, वो नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में आता है। तो यहाँ पे ट्रीटिंग डॉक्टर का नाम लिखना है। ट्रीटिंग डॉक्टर वो होता है जो आपको इलाज देता है, उसका नाम आपको यहाँ पे लिखना है। डॉक्टर की क्वालिफिकेशन लिखनी है और डॉक्टर का रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है और यहाँ पे फ़ोन नंबर भी लिखना है। हॉस्पिटल का फ़ोन नंबर भी आप लोग डाल सकते हो अगर डॉक्टर्स का नहीं है तो। आगे आप लोगों को चलना है, इसमें आगे लिखा है details of the patient admitted, जो पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है उसकी यहाँ डिटेल फिल करनी है। Name of the patient, patient का नाम आएगा यहाँ पे। आईपी रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, जब भी पेशेंट हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होता है तो हॉस्पिटल के कंप्यूटर से या उनके सिस्टम से नंबर जनरेट होता है, एडमिट एडमिट वाला नंबर होता है या एडमिशन या रजिस्ट्रेशन नंबर अलग अलग तरीके से बोल देते हैं, तो उसको इन पेशेंट रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं। वो या तो आपके फाइनल बिल पे मिल जाएगा या रिसिप्ट वगैरह पे भी होता है। नहीं पता है तो आप वहाँ पे हॉस्पिटल में पता कर सकते हो। वो यहाँ पे मेंशन करना है आप लोगों को। पेशेंट मेल है तो मेल पे टिक करना है, फीमेल है तो फीमेल पे टिक करना है। पेशेंट की एज यहाँ ईयर्स में और मंथ में आएगी। डेट ऑफ बर्थ पेशेंट की आएगी यहाँ पे। डेट ऑफ एडमिशन, जिस डेट में पेशेंट एडमिट हुआ है हॉस्पिटल में वो डेट आएगी। एडमिट होने का टाइम आएगा यहाँ पे, और डिस्चार्ज की डेट यानी जिस दिन हॉस्पिटल से छुट्टी मिली है वो डेट यहाँ आएगी, और टाइम भी आएगा छुट्टी वाले दिन का। आगे है टाइप ऑफ एडमिशन, एडमिशन की टाइप क्या है, इमरजेंसी में एडमिट हुआ है पेशेंट, प्लान ट्रीटमेंट कराया, कोई डे केयर प्रोसीजर हुआ है, मैटरनिटी यानी प्रेगनेंसी से रिलेटेड, जिस टाइप का आप लोगों ने अपना ट्रीटमेंट कराया वो आप लोगों को यहाँ पे टिक कर देना है। आगे लिखा हुआ इफ़ मैटरनिटी, अगर मैटरनिटी का केस है तो आप लोगों को डिलीवरी की डेट यहाँ मेंशन करनी पड़ेगी हॉस्पिटल से पूछ के, डॉक्टर से पूछ के। ग्रेड ऑफ स्टेटस को ग्रेविडा स्टेटस भी लिखा होता है और सारे और फॉर्म के अंदर, तो यहाँ पे ये प्रेगनेंसी से रिलेटेड ही है। अगर प्रेगनेंसी का केस है यानी मैटरनिटी का केस है तो यहाँ पे आप लोगों को ग्रेविडा स्टेटस भी यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके बाद status at the time of discharge, discharge के बाद का स्टेटस क्या आ रहा है, पेशेंट डिस्चार्ज होकर घर पे चला गया है, डिस्चार्ज टू अनदर हॉस्पिटल, किसी दूसरे हॉस्पिटल में चला गया है, यानी कि रेफर कर दिया गया है, तो यहाँ पे टिक करना है। डिसीज्ड मतलब डेथ हो गई है पेशेंट की, तो यहाँ पे टिक करना है। उसके लिखा details of ailment diagnose primary, जो प्राइमरी डायग्नोज बनाया यानी कि जब पेशेंट हॉस्पिटल में जाता है तो उसको क्या क्या तकलीफ़ थी और क्या क्या उसको ट्रीटमेंट दिया गया, ये डॉक्टर से रिलेटेड कॉलम है यहाँ पे पूरा का पूरा ये वाला, तो सारा आपको डॉक्टर से भराना है या किसी सीनियर नर्सिंग स्टाफ से भराना है, वो आपके डिस्चार्ज समरी को देख के ये डिटेल आप लोगों की फिल कर देंगे। आगे हमें चलना है, इसमें आगे लिखा है प्री ऑथराइजेशन ऑब्टेन्ड, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्री ऑथराइजेशन ऑब्टेन्ड का मतलब होता है एक प्री ऑथराइजेशन फॉर्म होता है। वो फॉर्म जब यूज़ होता है जब आप किसी नेटवर्क हॉस्पिटल में इलाज कराते हैं और हॉस्पिटल उस फॉर्म को भरता है तो उसको प्री ऑथराइजेशन फॉर्म बोलते हैं। वो फॉर्म अगर आपका भरा गया, यानी कि अगर आप नेटवर्क हॉस्पिटल में इलाज करा रहे थे और आपका क्लेम रिजेक्ट हो गया, उसके बाद आप अपने बिल रिम्बर्स कर रहे हैं तो आप लोगों को यहाँ पे यस करना है। और अगर नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में अपना इलाज करा रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों को नो पे टिक करना है। यस पे टिक करोगे तो आप लोगों को यहाँ पे प्री ऑथराइजेशन नंबर डालना होगा, यानी कि जो क्लेम नंबर जनरेट हुआ होगा वो नंबर आप लोगों को यहाँ मेंशन करना होगा। If authorization by network hospital not obtain, अगर नेटवर्क हॉस्पिटल है और उन्होंने इस फॉर्म का इस्तेमाल नहीं किया है तो उसका आप लोगों को यहाँ पे रीजन हॉस्पिटल से लिखवाना होगा। Hospitalisation due to injury, injury की वजह से एडमिट हुए हो तो यस पे टिक करना, नहीं है तो नो पे टिक करना है। अगर इंजरी हुई है तो किस वजह से हुई है, सेल्फ इन्फ्लेक्टेड यानी खुद से अपने आप को घायल किया है, या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ है, तो यहाँ पे आप लोगों को टिक करना है।
और यहाँ पे अगर ये जो अल्कोहल वगैरह से रिलेटेड यानी शराब वगैरह से रिलेटेड कोई केस है तो यहाँ पे आप लोगों को टिक करना है। उसके बाद हमें आगे चलना है। इसमें आगे लिखा हुआ है ये इंजरी का अगर केस हुआ है तो इसमें जो एक टेस्ट होता है ये, ये अगर हुआ है तो अगर आप लोगों को यस पे टिक करना नहीं है तो नो पे करना है। यस पे करोगे तो इसकी रिपोर्ट आप लोगों को अटैच करनी होगी। ये अल्कोहल से रिलेटेड कोई टेस्ट होता है। मेडिको लीगल बना है तो यस पे टिक करना नहीं है तो नो पे करना है। एफआईआर नंबर आप लोगों को मेंशन करना है अगर इस केस में एफआईआर हुई है तो यहाँ पे। If not reported to police या अगर पुलिस को रिपोर्ट नहीं हुई है तो उसका रीज़न यहाँ मेंशन करना पड़ेगा आप लोगों को। उसके बाद हमें आगे चलना है, नीचे है क्लेम डॉक्यूमेंट्स सबमिटेड चेकलिस्ट, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स इस फॉर्म के साथ हम सपोर्टिंग में लगाने वाले हैं उसका यहाँ पे उसकी यहाँ पे चेकलिस्ट दी हुई है, वो डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को यहाँ पे टिक करने। पहला है claim form ड्यूली साइन, जो फॉर्म हम भर रहे हैं साइन करके ये अटैच करना है। अगला है प्री ऑथराइजेशन रिक्वेस्ट, अगर प्री ऑथराइजेशन फॉर्म भरा गया है तो आप लोगों को अटैच करना है, इस पर टिक करना है। उसके बाद हॉस्पिटल की discharge summary, operation notes, hospital का main bill, bill breakup, investigation report यानी कि लैब टेस्ट जो है, यानी कि जो जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है वो आप लोगों को टिक करने हैं और सपोर्टिंग में लगा के आप लोगों को भेजना है। उसके बाद इनके अलावा कोई डॉक्यूमेंट्स है तो अदर एनी अदर पे टिक करना है और यहाँ पे उसको डिटेल उसकी मेंशन कर देनी है जो भी आपके पास बिल है। उसके बाद हमें आगे चलना है। आगे लिखा हुआ है details in case of non network hospital. ये डिटेल तब भरनी है अगर वो नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल है तो। तो यहाँ पे हॉस्पिटल का नाम आएगा, सिटी आएगी, स्टेट आएगा, पिन कोड आएगा, फ़ोन नंबर आएगा, हॉस्पिटल का रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, यहाँ पे हॉस्पिटल का पैन नंबर आएगा, हॉस्पिटल कितने बेड का यानी टोटल कितने बेड्स का हॉस्पिटल है तो वो बेड्स का टोटल यहाँ लिखना है। हॉस्पिटल में क्या क्या फैसिलिटी है, ओ टी यानी ऑपरेशन थिएटर है तो यस पे टिक करना है, नहीं है तो नो पे करना है। आईसीयू है तो यस पे टिक करना है, नहीं है तो नो पे टिक करना है। अदर कोई फैसिलिटी है तो यहाँ पे अदर यहाँ पे मेंशन करनी पड़ेगी। उसके बाद नीचे डिक्लेरेशन लिखी हुई है, ये डिक्लेरेशन पढ़ लेनी है अच्छे से। डिक्लेरेशन पढ़ने के बाद नीचे यहाँ पे डेट, डेट लिखी हुई है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे डेट लिखना है जिस डेट में या तो फॉर्म भर रहे हो या फॉर्म सबमिट करने वाले हो, और जिस जगह के आप रहने वाले हो उस जगह का आप लोगों को यहाँ पे नाम मेंशन करना है। यहाँ पे साइन होंगे जो पॉलिसी का मेन मेंबर है या पेशेंट है, लिखा हुआ है सिग्नेचर ऑफ द इंश्योर्ड, यहाँ पे साइन होंगे जो पॉलिसी का मेन मेंबर है या पेशेंट है। अगर पेशेंट छोटा है यानी कि बच्चा है तो उनके मदर या फादर या पॉलिसी का मेन मेंबर भी यहाँ पे साइन करके अपने मोबाइल नंबर यहाँ मेंशन कर देगा, और रिलेशन भी लिख सकते हैं ब्रैकेट में साथ में कि ये पेशेंट का क्या लगते हैं क्या नहीं लगते हैं। उसके बाद एक डिक्लेरेशन हॉस्पिटल से रिलेटेड भी दी हुई है नीचे, ये पढ़ लेनी है, इसमें भी डेट डलेगा, पैलेस डलेगा, और यहाँ पे हॉस्पिटल की तरफ से जो ऑथोराइज बंदा है यानी कि जो साइन कर सके, या तो डॉक्टर हो या कोई और कोई बंदा हो, मैनेजमेंट का कोई बंदा हो, वो यहाँ पे साइन करेगा और हॉस्पिटल की स्टैंप लगाएगा।
और हॉस्पिटल के नंबर भी यहाँ मेंशन करा लोगे तो बेस्ट रहेगा। तो ये medsave tpa का रिम्बर्समेंट का claim form पार्ट बी आप लोगों का कंप्लीट हो गया है। तो आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि medsave health insurance TPA का रिम्बर्समेंट का claim form पार्ट बी कैसे भरा जाएगा। पूरा डिटेल में कंप्लीट प्रोसेस स्क्रीन के ऊपर दिखा के मैंने आप लोगों को समझा दिया है। आप लोगों के वीडियो समझ में आ गई होगी, फिर भी आप लोगों के मन में इस वीडियो को लेके कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, उसका जवाब आप लोगों को ज़रूर मिलेगा। इसके अलावा आपके health insurance claim के अंदर कोई क्वेरी है या आपका क्लेम रिजेक्ट हो गया तो उससे रिलेटेड भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में या मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज लिख के पूछ सकते हो। सभी का जवाब आप लोगों को लिमिटेड टाइम में ज़रूर मिलेगा। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।